13.5 समाज की साथ वर्षी अहिंसा यात्रा का समापन आचारी महाश्टमन जी के नेत्रतों में निकाली गई अहिंसा यात्रा यात्रा के सबापन अफसर पर स्पीकर ओम बिल्डा ने सम्मोधित किया कहां आचारी श्री के नितरुतों में लालकिले से प्रादम हुई महान अहिंसा यात्रा यात्रा से देश के सभी राज्यों के साथ अन्य देशों में भी अहिंसा का संदेश दिया गया 18,000 किलोमेटर की यात्रा ने विश्व सदाचार, नैतिकता, सद्भावना को बढ़ाया आचारी श्री ने देश की विविदता को जोड मानवता को एक किया भगवान, आदिनात, पाशर्वनात और महावीर स्वामी की सिक्षाओं को जनजद तक पहुचाया आचारे तुलसी और महाप्रग्य के विचार और सिद्दान्त लोगों को अपना रहे हैं हिंसागरस्त शेत्र के लोगों में भी स्यात्रा ने नया प्रकाश डाला है तो ये यात्रा नशामुक्ति के खिलाब जागुकता उत्पन करने में प्रभावी रही है जैन समाज परीग्रह त्याग सेवा और समर्पन से माना उत्थान को समर्पित जैन धर्म व्यक्ति को स्वेम पर नियंत्रन कर सयमित जीवन का मार्ग दिखाता है नौ नॉम्बर नीस सो चोधा को अइंसा यात्रा शुकी थी और आज साथ वर्षों बाद आचारे जी की ये अइंसा यात्रा का समापन यहां पर हो रहा है आचारे जी ने इस यात्रा में भारत के अलग अलग राज्जों उनके काउं धानी शेहरों मैं तो पद्यात्रा की इसके साथ साथ आचारे जी ने हमारे पड़ोसी दीश नेपाल और भूटान की भी याद्वा की और वहाँ भी उन्होंने भारतिय संस्कतिय और आज्यात्मत का संदीश वार की जन्ता तक पहुचाएं उन्हों भारतिय।